पशु पशुवैद्यक भाइयों, आप, आपको नमस्ते। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से एवरीवेयर हमारा जो अर्थ का एनवायरनमेंट है वो काफ़ी प्रॉब्लम्स झेल रहा है और जो लिविंग थिंग्स है इस अर्थ पे उनके ऊपर काफ़ी असर हो रहा है। सो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ग्लेशियर जिसे कहते हैं वो मेल्ट हो रहे हैं, उसकी वजह से जो कोस्टल एरियाज है वर्ल्ड में कुछ एक जगह पे वहाँ की ज़मीन पानी के नीचे जा रही है। अपार्ट फ्रॉम that बारिश कम हो रही है और काफ़ी जगह अकाल आते रहते हैं और फिर जंगल कम होते जा रहे हैं और जब जंगल कम हो गए, अकाल आएगी, उसके साथ वाइल्ड लाइफ के लिए भी डेंजरस सिचुएशन आ रहा है। ड्रॉट की वजह से एनी कॉर्नर ऑफ वर्ल्ड कभी भी ड्रॉट की वजह से एग्रीकल्चर एक्टिविटीज प्रॉब्लम्स में आ जाती है और उसके साथ साथ फिर जानवरों के ऊपर भी इफेक्ट हो जाता है। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो टेम्परेचर है वो बढ़ जा रहा है, दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हम इंडिया जैसे ट्रॉपिकल कंट्री में हम देखते हैं कि जो प्लेसेस पे कभी 30 डिग्री सेल्सियस के ऊपर समर में टेम्परेचर नहीं जाता था, वहाँ पे भी हम देख रहे हैं 40 के ऊपर और कुछ एक जगह पे इंडिया में 47 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर समर में जाने लगा है। और इन सब चीज़ों से इस कंट्री में as well as world wide जो भी एनिमल्स है, ह्यूमन बींग्स है, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुझे लगता है कि नेचर के साथ हम लोग यानी ह्यूमन बीइंग डेवलप डेवलपमेंट के नाम पे जो भी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं उसको नेचर आंसर दे रहा है। सो टेम्परेचर बढ़ने के लिए, वेदर हमारा ख़राब होने के लिए हमारा इंडस्ट्रियलाइजेशन भी काफ़ी जिम्मेदार है। बहुत सारे व्हीकल्स जो यहाँ पे रहते हैं यूज़ कर रहे हैं हम लोग, वो भी ग्लोबल वार्मिंग को का एक कॉज है। और इन सबको देखते हुए फिर जो रिपीटेड अकाल आते हैं उसकी वजह से वेजिटेशन जो कम होती जा रही है वो भी टेम्परेचर अर्थ का बढ़ाते जा रहा है। और हम पहले से जानते हैं कि अर्थ पे मोर देन 75% वाटर है। अब ज़मीन जो कम रही है वो भी काफ़ी जगह पे वो भी कम होते जा रही है। सो ग्लोबल वार्मिंग हर एंगल से ट्रॉपिकल कंट्रीज के लिए तो बहुत ही डेंजरस होता जा रहा है। वर्ल्ड में ऐसे कई सारे प्लेसेस है जहाँ पे समर में टेम्परेचर 50 डिग्री के ऊपर चला जाता है। ये तो बात हुई ट्रॉपिकल कंट्रीज की, बट हम जब डेयरी एनिमल्स की बात करते तो डेयरी एनिमल्स के लिए इंडिया जैसे कंट्रीज को या अफ्रीकन कंट्रीज को के अलावा या मिडल ईस्ट के अलावा यूरोपियन कंट्रीज या यूएसए या इवन ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये, ये जो कंट्री है जहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम रहता था, जहाँ पे बर्फबारी होती रहती है, वहाँ पे भी टेम्परेचर समर में बढ़ता है और समर में टेम्परेचर बढ़ने से डेयरी इंडस्ट्री पे बहुत सारा निगेटिव असर आ जाता है। दोस्तों, डेयरी इंडस्ट्री पे निगेटिव असर आता है मतलब क्या होता है? डेयरी इंडस्ट्री पे निगेटिव असर आने, आने से मिल्क प्रोडक्शन कम हो जाता है, जानवरों में बहुत सारी प्रॉब्लम्स बढ़ जाती है। heatstress जो हमारे बहुत सारे किसान भाई समर में जानना जान जाते हैं और पिछले कुछ सालों में ये प्रॉब्लम बढ़ती ही जा रही है। तो।